नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel INFO ACADEMY पर। और आज आप देख रहे हैं जीके क्वेश्चन सीरीज का Part -7। और इस वीडियो में आप 20 एमसीक्यू क्वेश्चंस देखेंगे जो विभिन्न प्रकार के कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में अक्सर रिपीट होते हैं और बहुत सारे कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए उपयोगी हैं। चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं और देखते हैं पहला प्रश्न। पहला प्रश्न है, भारत के किस प्रदेश में राष्ट्रीय उद्यानों और वन्य जीव अभ्यारण्यों की सबसे ज़्यादा संख्या है? आपके ऑप्शन इस प्रकार से रहेंगे, उत्तर प्रदेश में, मध्य प्रदेश में, छत्तीसगढ़ में या फिर इनमें से कोई नहीं। आप इन सभी प्रश्नों के जो उत्तर हैं साथ साथ कमेंट सेक्शन में भी दे सकते हैं। और इस प्रश्न का जो सब सही उत्तर है वो है ऑप्शन नंबर 2 के ऊपर मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश में ही भारत के सबसे ज़्यादा राष्ट्रीय उद्यानों और वन्य जीव अभ्यारण्यों की संख्या सबसे अधिक है। प्रश्न नंबर 2 देखते हैं। प्रश्न नंबर 2 है, भारत का राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम किस ग्रंथ से संकलित है? इस प्रश्न के जो ऑप्शन है वो इस प्रकार से हैं, मुंड, मुंडको उपनिषद, कठो उपनिषद, भारत भारती या फिर आनंद मठ। तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वो है ऑप्शन नंबर 4 के ऊपर आनंद मठ से भारत का राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम संकलित किया गया है। ऑप्शन, अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न नंबर 3, सारनाथ स्थित राष्ट्रीय स्तंभ का कौन सा भाग राष्ट्रीय प्रतीक के रूप में लिया गया है? सारनाथ स्थित राष्ट्रीय स्तंभ का कौन सा भाग राष्ट्रीय प्रतीक के रूप में लिया गया है? आपके ऑप्शन इस प्रकार से हैं, शीर्ष भाग, मध्य भाग, आधार भाग या फिर पूरा भाग। इस प्रश्न का उत्तर भी आप साथ साथ कमेंट सेक्शन में दे सकते हैं। और इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वो है ऑप्शन नंबर 1 के ऊपर शीर्ष भाग को लिया गया है। अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न नंबर 4। प्रश्न नंबर 4 है, भारतीय संविधान का अभिरक्षक कस्टोडियन कौन है? भारत संवि-, भारतीय जो संविधान है उसका अभिरक्षक यानी कि कस्टोडियन कौन है? आपके ऑप्शन इस प्रकार से हैं, महात्मा गांधी जी, दादा भाई नौरोजी, गोपाल कृष्ण गोखले, सुभाष चंद्र बोस। तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वो है दादा भाई नौरोजी। दादा भाई नौरोजी ही भारतीय संविधान का अभिरक्षक है। अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न नंबर 5। प्रश्न नंबर 5 है, भारत में पुनर्जागरण का जनक किसे कहा जाता है? भारत में पुनर्जागरण का जनक किसे कहा जाता है? आपके ऑप्शन इस प्रकार से हैं, महात्मा गांधी को, राजा राम मोहन राय को, स्वामी विवेकानंद जी को या फिर इनमें से कोई नहीं। इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वो है ऑप्शन नंबर 2, राजा राम मोहन राय। अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न नंबर 6। प्रश्न नंबर 6 है, भारत एक है। भारत एक है, आपके ऑप्शन इस प्रकार से मिलेंगे, संघ राज्य है या राज्यों का संघ है, प्रांतों का संघ है या फिर एक राज्य इकाई है। इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वो है ऑप्शन नंबर 2 के ऊपर राज्यों का संघ है भारत। अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न नंबर 7, भारतीय संघ में किसी राज्य को सम्मिलित करने का अधिकार किसका है? भारतीय संघ में किसी राज्य को सम्मिलित करने का अधिकार किस को है? इस प्रश्न के जो उत्तर हैं, ऑप्शन है, वो इस प्रकार से हैं, राष्ट्रपति को, प्रधानमंत्री को, संसद को या फिर लोकसभा अध्यक्ष को। इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वो है संसद, जो कि ऑप्शन नंबर तीन के ऊपर है। अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न नंबर आठ। प्रश्न नंबर आठ, रूस की संसद का क्या नाम है? रूस की संसद का क्या नाम है? आपके ऑप्शन इस प्रकार से हैं, खुरल, ड्यूमा, डायट या फिर सोजियम। रूस की संसद को ड्यूमा कहा जाता है, जो कि इस प्रश्न के ऑप्शन नंबर दो के ऊपर है। प्रश्न नंबर नौ देखते हैं। प्रश्न नंबर नौ है, गिर राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? गिर राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? आपके ऑप्शन इस प्रकार से हैं, बिहार में, गुजरात में, राजस्थान में या फिर हरियाणा में। इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वो है ऑप्शन नंबर दो के ऊपर गुजरात। गुजरात में गिर राष्ट्रीय उद्यान स्थित है। अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न नंबर दस, टोक्यो किस देश की राजधानी है? टोक्यो किस देश की राजधानी है? आपके ऑप्शन इस प्रकार से हैं, फ्रांस, ब्राजील, जापान या फिर जर्मनी की। तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वो है ऑप्शन नंबर तीन, जापान की राजधानी टोक्यो है। अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न नंबर ग्यारह, भारत के संविधान में प्रथम संशोधन कब किया गया था? भारत के संविधान में प्रथम संशोधन कब किया गया था? आपके जो ऑप्शन है वो इस प्रकार से हैं, सन 1950 में, सन 1951 में, सन 1955 में या फिर सन उन्नीस सौ अट्ठावन में। इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वो है ऑप्शन नंबर दो के ऊपर, सन उन्नीस सौ इक्यावन में भारत के संविधान में प्रथम संशोधन किया गया था। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर बारह, डायनामाइट के आविष्कारक कौन है? डायनामाइट के आविष्कारक कौन है? आपके ऑप्शन इस प्रकार से हैं, न्यूटन, प्रिस्टले, अल्फ्रेड नोबल या रेकजे। इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वो है ऑप्शन नंबर तीन के ऊपर अल्फ्रेड नोबेल डायनामाइट के आविष्कारक हैं। अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न नंबर तेरह, भारत सरकार का संवैधानिक अध्यक्ष कौन है? भारत सरकार का संवैधानिक अध्यक्ष कौन है? इस प्रश्न के ऑप्शन इस प्रकार से हैं, प्रधानमंत्री, भारत का मुख्य न्यायाधीश, राष्ट्रपति या फिर महान्यायवादी। इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वो है ऑप्शन नंबर तीन के ऊपर राष्ट्रपति भारत सरकार का संवैधानिक अध्यक्ष होता है। अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न नंबर चौदह, विश्व स्वास्थ्य संगठन का मुख्यालय कहाँ है? विश्व स्वास्थ्य संगठन का मुख्यालय कहाँ है? आपके ऑप्शन इस प्रकार से हैं, न्यूयॉर्क में, जनेवा में, यूरुग्वे में या फिर दोहा में। विश्व स्वास्थ्य संगठन का जो मुख्यालय है वो जेनेवा में है, जो कि ऑप्शन नंबर दो के ऊपर है। अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न नंबर पंद्रह। प्रश्न नंबर पंद्रह है, विश्व में मोटे अनाज का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है? विश्व में मोटे अनाज का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है? आपके ऑप्शन इस प्रकार से हैं, गुयाना, ब्राजील, भारत या फिर इनमें से कोई नहीं।
इस प्रश्न का जो सबसे सही उत्तर है वो है ऑप्शन नंबर तीन, भारत। अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न नंबर सोलह, जय जवान जय किसान का नारा किसने दिया था? जय जवान जय किसान का नारा किसने दिया था? आपके ऑप्शन इस प्रकार से हैं, महात्मा गांधी, लाल बहादुर शास्त्री, भगत सिंह, लाला लाजपत राय। इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वो है लाल बहादुर शास्त्री जी ने ही जय जवान जय किसान का नारा दिया गया था। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर सतारह। प्रश्न नंबर सतारह है, रामकृष्ण मिशन की स्थापना किसने की थी? रामकृष्ण मिशन की स्थापना किसने की थी? आपके ऑप्शन इस प्रकार से हैं, अकबर ने, राजा राम मोहन राय ने, स्वामी विवेकानंद ने, रामकृष्ण परमहंस ने। तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वो है ऑप्शन नंबर तीन के ऊपर, स्वामी विवेकानंद जी ने रामकृष्ण मिशन की स्थापना की थी। अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न नंबर अठारह, विश्व का एकमात्र तैरता हुआ राष्ट्रीय उद्यान केबुल लामझाओ किस राज्य में स्थित है? विश्व का एकमात्र तैरता हुआ उद्यान केबुल लामझाओ किस राज्य में स्थित है? तो आपके ऑप्शन इस प्रकार से हैं, असम में या राजस्थान में, मणिपुर में या फिर गुजरात में। इस प्रश्न का उत्तर भी आप साथ साथ कमेंट सेक्शन में दे सकते हैं। और इस प्रश्न का सही उत्तर है मणिपुर। मणिपुर में ही तैरता हुआ राष्ट्रीय उद्यान है जिसका नाम है केबुल लामझाओ। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर उन्नीस पर, अमेरिका की संसद का क्या नाम है? अमेरिका की संसद का क्या नाम है? आपके ऑप्शन इस प्रकार से हैं, parliament, Congress, del Aryan, del iron, people's assembly, people's assembly. तो अमेरिका की जो संसद है उसको कांग्रेस के नाम से, कांग्रेस है उस संसद का नाम अमेरिका की, जो कि इस प्रश्न के ऑप्शन नंबर दो के ऊपर है। अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न नंबर बीस, पंजाब केसरी किसे कहा जाता है? पंजाब केसरी किसे कहा जाता है? भगत सिंह जी को, लाला लाजपत, लाल बहादुर शास्त्री को, लाला लाजपत राय या फिर महात्मा गांधी जी को। इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वो है ऑप्शन नंबर तीन पर, लाला लाजपत राय जी को पंजाब केसरी के नाम से भी जाना जाता है। ये बीस एमसीक्यू क्वेश्चन थे जो विभिन्न प्रकार के कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की तैयारी के लिए बहुत ही उपयोगी हैं। यदि आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो आप इस वीडियो को लाइक व शेयर जरूर करें और इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।